दोस्तों, hartalika teej का व्रत कब रखा जाएगा? सत्रह या अठारह तारीख को। हरतालिका तीज के व्रत की महत्वपूर्ण विधि कौन सी है? हरतालिका व्रत क्यों रखा जाता है और इसकी पौराणिक कथा कौन सी है? हरतालिका पूजन का शुभ मुहूर्त कब है? आइए जानते हैं आज की प्रस्तुति में hartalika teej से जुड़े महत्वपूर्ण नियम। नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, सनातन धर्म में पति और पत्नी का रिश्ता बहुत ही पवित्र माना जाता है और पति पत्नी जीवन के अंत तक इस रिश्ते को निभाते हैं। पतिव्रता महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए तथा परिवार में सुख शांति बनाए रखने के लिए व्रत और उपवास करती है। hartalika teej का व्रत सभी व्रतों में सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। प्रतिवर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को hartalika teej का व्रत रखा जाता है। इस दिन सभी विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना से निर्जला व्रत रखती हैं और भगवान शिव तथा माता पार्वती की पूजा करती है। इसके साथ ही अविवाहित कन्या भी इस व्रत को रखती है और भगवान शिव से मन चाहे वर की कामना करती है। hartalika teej हरियाली और कजरी तीज के बाद मनाई जाती है। पौराणिक कथा के अनुसार हिमवान की पुत्री माता पार्वती ने भगवान शंकर को पति के रूप में पाने के लिए बालकाल में हिमालय पर्वत पर अन्न त्याग कर घोर तपस्या शुरू कर दी थी। इस बात से पार्वती जी के माता पिता काफी परेशान थे। तभी एक दिन नारद जी राजा हिमवान को पार्वती जी के विवाह के लिए भगवान विष्णु का उत्तम वर के रूप में सुझाव देते हैं, जिससे राजा हिमवान और उनकी पत्नी अत्यंत प्रसन्न होते हैं। लेकिन देवी पार्वती इस प्रस्ताव को ठुकरा देती है, क्योंकि उन्हें केवल भगवान शिव से ही प्रेम था और वे शिव से ही विवाह करना चाहती थीं। पार्वती जी ने अपनी एक सखी से कहा कि वह सिर्फ भोलेनाथ को ही पति के रूप में स्वीकार करेंगी। सखी की सलाह पर पार्वती जी ने घने वन में एक गुफा में भगवान शिव की आराधना की। भाद्रपद तृतीया शुक्ल के दिन हस्त नक्षत्र में पार्वती जी ने मिट्टी से शिवलिंग बनाकर विधिवत पूजा की और रात भर जागरण किया। पार्वती जी के तप से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया था। तभी भगवान शिव ने देवी पार्वती को यह वरदान दिया था कि जो भी स्त्री भाद्रपद शुक्ल तृतीया के दिन व्रत रखकर उपवास करेगी, उसे मनचाहा वर प्राप्त होगा। जो विवाहित स्त्री इस व्रत को करेगी वह कभी विधवा नहीं होगी और जीवन भर सौभाग्यशाली रहेगी। अब जानते हैं hartalika teej का व्रत कब रखा जाएगा। ज्योतिषियों के अनुसार hartalika teej का व्रत रखने के लिए अठारह सितंबर का दिन शुभ रहेगा। सत्रह सितंबर के दिन ग्यारह बजकर आठ मिनट पर तृतीया तिथि आरंभ हो जाएगी, जो अगले दिन दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक मान्य रहेगी। इस प्रकार से उदय तिथि को मान्य मानते हुए इस वर्ष hartalika teej का व्रत अठारह सितंबर को ही रखा जाएगा।
इस दिन व्रत को करने के साथ शिव पार्वती की पूजा की जाती है। इस दिन शिव पार्वती की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजे से लेकर रात्रि को आठ बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। सुहागिन महिलाएं इस दौरान किसी भी समय पर शिव पार्वती की पूजा अर्चना कर सकती है। इस दिन शाम को प्रदोष काल लग रहा है और प्रदोष काल में शिव पूजन का महत्व बहुत अधिक होता है। आइए अब जानते हैं hartalika teej के व्रत के नियम। सबसे पहली बात, hartalika teej के व्रत में जल ग्रहण नहीं किया जाता है। अगले दिन सुबह पूजा के बाद ही जल पीकर व्रत का समापन करने का विधान है। hartalika teej का व्रत एक बार शुरू करने पर इसे छोड़ा नहीं जा सकता। हर साल इस व्रत को करने का विधान है। कम से कम पांच वर्षों तक इस व्रत को करना चाहिए। hartalika teej व्रत के दिन रात्रि को जागरण जरूर करना चाहिए। रात भर जागरण करके शिव पार्वती की कथाएं, शिव पुराण का पाठ करना चाहिए। इससे शिव पार्वती अत्यंत प्रसन्न होते हैं। hartalika teej व्रत के दिन पति पत्नी को शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए। इस दिन दोनों को ही पवित्र रहना चाहिए, अन्यथा व्रत का खंडन होता है। तीज के व्रत के दिन महिलाओं को श्रृंगार करना चाहिए। इस दिन मांग में सिंदूर जरूर लगाना चाहिए। इससे माता पार्वती अत्यंत प्रसन्न होती है। hartalika teej के दिन काले रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। इस दिन महिलाएं काले रंग की साड़ी ना पहने, ऐसा करना अशुभ होता है। साथ ही महिलाओं को सफेद रंग की साड़ी भी नहीं पहननी चाहिए। इस दिन लाल, गुलाबी अथवा हरे रंग की साड़ी पहनकर ही पूजा करनी चाहिए। ये रंग सौभाग्य के प्रतीक माने जाते हैं। आइए अब जानते हैं hartalika teej व्रत की पूजन विधि। हरतालिका का तीज व्रत अठारह सितंबर को ही रखा जाएगा। अठारह सितंबर को ग्यारह बजकर इकतीस मिनट के बाद रवि योग और इंदिरा योग का निर्माण हो रहा है, इसीलिए ग्यारह बजकर इकतीस मिनट के बाद कभी भी पूजा कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार hartalika teej की पूजा सूर्यास्त के बाद प्रदोष काल में करना सर्वोत्तम फल प्रदान करती है। इस दिन पूजा के लिए भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश की रेत की अथवा काली मिट्टी से बनी प्रतिमा हाथों से बनाई जाती है। फिर उत्तर दिशा में पूजा स्थल का निर्माण करके लकड़ी की चौकी को फूलों से सजाकर उस पर केले के पत्ते बिछाए और उस पर भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करे। फिर भगवान शिव, पार्वती और गणेश जी का षोडशोपचार पूजन करे। इस व्रत की मुख्य परंपरा के अनुसार माता पार्वती जी को सुहाग की सारी वस्तुएं चढ़ानी चाहिए। hartalika teej की पूजा में भगवान शिव को धोती और अंगोछा चढ़ाया जाता है और पूजन के बाद इस सामग्री को किसी ब्राह्मण को दान देना चाहिए। पूजन के बाद रात्रि को जागरण करना चाहिए और शिव पुराण का पाठ करना चाहिए तथा व्रत की कथाएं सुननी चाहिए। फिर सुबह आरती करके माता पार्वती को सिंदूर चढ़ाए और हलवे का भोग लगाकर व्रत का समापन करना चाहिए। hartalika teej के दिन घर में सुख समृद्धि लाने के लिए ये उपाय अवश्य करने चाहिए।
यदि किसी कन्या के विवाह में अड़चन निर्माण हो रही है, मनचाहा वर प्राप्त नहीं हो रहा है, तो hartalika teej के दिन शिवलिंग के समीप शुद्ध घी के ग्यारह दीपक जलाने चाहिए। ऐसा करने से शिव पार्वती अत्यंत प्रसन्न होते हैं और कन्या के विवाह में आ रही समस्याएं नष्ट हो जाती हैं तथा उत्तम वर की प्राप्ति शीघ्र हो जाती है। यदि पति पत्नी के बीच दूरियां हैं या फिर आए दिन किसी न किसी बात को लेकर झगड़ा होता रहता है, तो hartalika teej के दिन निर्जला व्रत जरूर रखें। शिवजी के मंदिर में चौमुखी दीपक जलाएं। साथ ही माता पार्वती को सिंदूर और लाल चूड़ियां अर्पित करें। यदि किसी जातक के विवाह में देरी हो रही है तो hartalika teej के दिन किसी पवित्र नदी या तालाब की मिट्टी लेकर शिवलिंग बनाएं। इसके बाद उस शिवलिंग की पूजा करके उस पर इक्कीस बेलपत्र अर्पित करें। कुंवारी लड़कियां hartalika teej पर अच्छे जीवन साथी की कामना के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। इस दिन आप माता पार्वती को हल्दी की ग्यारह गांठ लाल कपड़े में बांधकर अर्पित करें। मान्यता है इससे शीघ्र शादी के योग्य बनते हैं। माता पार्वती की विशेष कृपा पाने के लिए hartalika teej के दिन माता पार्वती को खीर का भोग लगाना चाहिए और माता पार्वती के मस्तक पर लगाया हुआ सिंदूर अपने मस्तक पर लगाकर उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। माता जल्दी प्रसन्न होती है और आपकी मनोकामना पूर्ण करती है। यदि पति पत्नी के जीवन में क्लेश है, घर में सुख शांति नहीं है, आर्थिक तंगी है, तो मां पार्वती को सुहाग का सामान अर्पण करना चाहिए और इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। इससे शीघ्र ही सभी दुख समाप्त होते हैं, घर में सुख शांति आती है और पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। ओम ह्रीम क्लीम वाग्वादिनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। इससे हर मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। मां पार्वती की कृपा पाने के लिए इस मंत्र का उच्चारण जरूर करना चाहिए। ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। इस मंत्र का प्रयोग करके इस दिन ग्यारह माला का जप करना चाहिए। मां शीघ्र ही प्रसन्न होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से hartalika teej का व्रत रखकर माता पार्वती और भगवान शिव की विधिवत पूजा अर्चना करें। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में ओम नमः शिवाय और जय मां पार्वती जरूर लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।